गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. आज मैं rectal bleeding के बेसिक FACTS के बारे में बात करूंगा। जब मैं rectal bleeding की बात करता हूं, इसका मतलब यह है कि ब्लड जो आपको लैट्रिन के रास्ते से निकलता दिखाई देता है। कभी ऐसा होता है कि आप लैट्रिन जाते हैं, आपकी नजर पड़ती है तो आपको ब्लड दिखाई देता है। ये जो ब्लड आपको लैट्रिन के रास्ते से निकलता दिखाई देता है, इसे कहते हैं rectal bleeding. आज हम rectal bleeding के बेसिक FACTS के बारे में बात करेंगे। जहां तक rectal bleeding का सवाल है, इसे कहा जाता है कि लैट्रिन के रास्ते के जरिए से जो ब्लड निकलता है, that is basically rectal bleeding. जो rectal bleeding है वो अलग-अलग कलर की हो सकती है। ये ब्राइट रेड हो सकती है जो ड्रॉप्स में आ सकती है या जेट में आ सकती है। ये मैरून कलर की हो सकती है, ये ब्लैक कलर की हो सकती है। तो जो लैट्रिन के रास्ते से ब्लड निकलता है वो जरूरी नहीं है कि सिर्फ लाल हो, ये रेड हो सकता है, ये मैरून हो सकता है, ये वास्तव में ब्लैक कलर का हो सकता है। इसके अलावा कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि ब्लड आपके लैट्रिन से निकलता है, आपको दिखाई नहीं देता है, वो आंख से दिखता नहीं है, इसे कहते हैं ऑकल्ट ब्लड। आपकी ह्यूमन आई को दिखता नहीं है। अगर आपके स्टूल को एग्जामिन कराया जाए या आपकी लैट्रिन की जांच कराई जाए और उसमें चेक कराया जाए कि उसमें ब्लड है कि नहीं है, जिसे कहते हैं फीकल ऑकल्ट ब्लड टेस्ट, तो फीकल ऑकल्ट ब्लड टेस्ट कराया जाए तो उसमें क्लियर होता है कि आपकी जो लैट्रिन है उसमें छिपा हुआ या मिला हुआ खून है। तो जहां तक rectal bleeding का सवाल है, यही चार आयाम हैं। नंबर वन, ये ब्राइट रेड हो सकता है, ये मैरून कलर हो सकता है, ब्लैक हो सकता है, या ये ऑकल्ट ब्लड हो सकता है जो आपको आंख से दिखाई नहीं दे रहा है। नाउ सबसे पहले देखिए कि इसके क्या कारण हो सकते हैं। नंबर वन पर मैं बात करूंगा उन कारणों की जो वास्तव में बड़ी आंत से आते हैं या कोलोन से आते हैं। जो कोलोन है वो बड़ी आंत को कहा जाता है। जो बड़ी आंत के एरिया से जो ब्लीडिंग है जिसका रिस्क है, नंबर वन पर आता है एनल फिशर। लैट्रिन के रास्ते में कोई कट हो जाए उससे ब्लड आएगा। नंबर दो पर आता है हेमोराइड या बवासीर या Piles. अगर लैट्रिन के रास्ते में Piles डेवलप हो गए तो इनसे ब्लड आएगा। नंबर तीन पर आते हैं डायवर्टिकुलोसिस। अगर बड़ी आंत में कुछ आउट पाउचिंग है, उनमें कभी-कभी इंफेक्शन हो जाते हैं तो अल्सर्स हो जाते हैं, उनमें से ब्लड आता है, इसे कहते हैं डायवर्टिकुलोसिस। नंबर चार पर होते हैं पॉलिप्स या छोटे-छोटे मांस की गांठ होती है जिससे ब्लड आता है। जो पॉलिप्स होते हैं वो बच्चों में ज्यादा होते हैं, बट ऐसा नहीं है कि एडल्ट्स में नहीं है, लेकिन बच्चों में अक्सर ये ज्यादा होते हैं। नंबर पांच पर आते हैं कोलन कैंसर्स, जो सबसे ज्यादा खतरनाक, सबसे ज्यादा ड्रेडेड एंड सबसे ज्यादा डरावने होते हैं, जो बाई एंड लार्ज थोड़ी सी एडवांसिंग एज में आते हैं। लेकिन जो मोस्ट कॉमन रीजन है इस वास्तव में इंफेक्शन। जैसे जब भी कोलाइटिस कोई भी होगी, चाहे वो बेसिलरी डिसेंट्री हो, चाहे वो अमीबिक डिसेंट्री हो, इससे हमेशा ब्लड आता है। इसके अलावा एक और कोलाइटिस है जिसे कहते हैं अल्सरेटिव कोलाइटिस। अगर अल्सरेटिव कोलाइटिस है तो भी ब्लड आएगा। ऐसे ही जो लैट्रिन का जो आई मीन जहां लैट्रिन इकट्ठी होती है, रेक्टम का पोर्शन है, उसमें अगर कोई भी इंफेक्शन इंफ्लेमेशन होगा तो उसमें छाले पड़ जाएंगे, उसमें से ब्लड आएगा, इसे कहते हैं प्रोक्टाइटिस। ऐसे ही हमारी जो बड़ी आंत है उसमें कभी-कभी खून की जो आई मीन नलियां हैं उनके छोटे-छोटे गुच्छे बन जाते हैं, उनसे कभी ब्लीडिंग होने लगती है, इसे कहते हैं एंजियोडिस्प्लेजिया। ये बढ़ती हुई उम्र में आता है, क्रॉनिक रीनल फेलियर के पेशेंट्स में आता है, इन बहुत सारे दूसरे उसमें आता है, but angiodysplasia is also one of the reason जिसके चलते लैट्रिन में ब्लड आता है। इसके अलावा कभी जो है ना इंटेस्टीन में कोई जो है ना सर्जरी हुई, एनेस्टोमोसिस हुई, तो कभी-कभी पोस्ट ऑपरेटिव लीक्स होते हैं जिसमें ब्लड आने का हमेशा डर रहता है। बट हमारा जो देश है जिसमें टीबी जैसी बीमारियां, पर्टिकुलरली इंटेस्टीन की टीबी इतनी कॉमन है कि टीबी को कहीं से नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। जब भी आपको लैट्रिन के रास्ते से दर्द आता है तो जो टीबी जैसे इंफेक्शन है वो हमेशा क्वेश्चन में आएंगे। लेकिन देयर इज ए कैच। इस कैच को आप ध्यान से देखिए। लैट्रिन में जब भी ब्लड आ रहा है तो जरूरी नहीं है कि बड़ी आंत से आ रहा हो, जरूरी नहीं है कि कोलन से ही आ रहा हो। जो rectal bleeding है, कभी-कभी ऊपर से जो ब्लड है उसका मैनिफेस्टेशन हो सकती है। जो लैट्रिन में ब्लड आ रहा है, इट इज क्वाइट पॉसिबल कि आपकी खाने की थैली में कोई प्रॉब्लम है, वहां से ब्लीडिंग हो रही है, उसका ब्लड नीचे से आ रहा है। से फॉर एग्जांपल खाने की थैली में एक गैस्ट्रिक अल्सर है, उससे ब्लीडिंग हो रही है और लैट्रिन के रास्ते से ब्लड आ रहा है। ऐसे ड्यूोडेनम में कोई प्रॉब्लम है, मान लीजिए एक ड्यूोडेनल अल्सर पड़ा हुआ है, उसे ब्लड लीक कर रहा है, वो नीचे से निकल के लैट्रिन के रास्ते से आ रहा है। ऐसे ही स्मॉल इंटेस्टाइन में कोई प्रॉब्लम है, वो वास्तव में अगर ब्लीड कर रही है तो जो लैट्रिन का रास्ता है उसे ब्लड आने लगेगा। तो जब भी लैट्रिन के रास्ते से ब्लड आता है तो हमेशा ये जरूरी नहीं है कि बड़ी आंत से आया हो, ये जो ब्लड है ये छोटी आंत, स्टमक एंड ड्यूोडेनम से आया हुआ ब्लड भी हो सकता है। तो बहुत सारी डिजीजेस हैं जो वास्तव में लैट्रिन के रास्ते से ब्लड लेके आती हैं, लेकिन होती है ऊपर हैं, चाहे वो अल्सर डिजीज हो, चाहे वो खाने की नली में जो नसें फूल जाती हैं जिन्हें वेरिसिस कहते हैं उनसे लीक कर रहा हो, चाहे मेकेल्स डायवर्टिकुलम जैसी जो बीमारियां हैं उनसे कभी-कभी लैट्रिन के रास्ते से ब्लड आने लगता है। नाउ जब भी ब्लड आएगा उसके कुछ एसोसिएशंस होंगे और ये क्वेश्चन आपसे हमेशा पूछा जाएगा। अगर ब्लड आएगा तो ये काफी पेनफुल हो सकता है, यानी मरोड़े आ सकते हैं और उसके साथ आपको ब्लड आ रहा है, या एक कंटिन्यूअस पेन हो सकता है जो अनबियरेबल है, उसके साथ आपको लैट्रिन में ब्लड आ रहा है, या कभी-कभी ऐसा है कि ब्लड भी आ रहा है और स्टूल की फ्रीक्वेंसी भी बहुत बढ़ी हुई है कि दिन भर में आपको 20-20, 25-25 बार लैट्रिन जाना पड़ता है, थोड़ी अमाउंट की होती है, इन हर बार आप लैट्रिन जाते हैं तो उसमें ब्लड मिक्स होकर आता है। तो ये तीन एसोसिएटेड सिम्टम्स हैं जो आपको वास्तव में ध्यान देने की जरूरत है। नाउ अनफॉर्चुनेटली अगर आपको लैट्रिन में ब्लड दिखाई देता है तो आपको किसके पास जाने की जरूरत है? देखिए, जब भी आपको लैट्रिन में ब्लड दिखाई दे, प्राइमा फेसी आपको जनरल फिजिशियन को दिखाने की जरूरत है। अगर ये माइनर प्रॉब्लम है ये टेम्परेरी प्रॉब्लम है और बिल्कुल नीचे एनल फिशर हेमराइड जैसी प्रॉब्लम है, ये जनरल फिजिशियन के लेवल पर ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर ऐसा है कि ब्लड कंटिन्यूअसली आ रहा है, ब्लड जो है ना दवाइयों से मैनेज नहीं हो रहा है या तबीयत ज्यादा खराब हो रही है, तो आपको gastroenterologist को दिखाने की जरूरत है जो वास्तव में एंडोस्कोपी, कोलोनोस्कोपी, सिग्मोइडोस्कोपी इस तरह की प्रोसीजर्स करते हैं। इसके अलावा कभी ये जो प्रॉब्लम होती है ये सर्जिकल प्रॉब्लम्स होती हैं। अगर ये सर्जिकल प्रॉब्लम होती है तो गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सर्जन की सर्विसेज लेने की जरूरत पड़ती है। कुछ सर्जन्स होते हैं जिन्हें कोलोरेक्टल सर्जन कहते हैं, इनकी सर्विसेज लेने की जरूरत पड़ेगी। तो general physician are the one जो नंबर वन पर इस आई मीन प्रॉब्लम को देखते हैं। लेकिन अगर ये नहीं सेटल हो रहा है तो आपको gastroenterologist चाहिए, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सर्जन चाहिए या कोलोरेक्टल सर्जन चाहिए। नाउ जब आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं तो आपका एवेल्युएशन कैसा कैसे होगा? जब एवेल्युएशन की हम बात करते हैं, सबसे पहले आपकी हिस्ट्री ली जाएगी कि आपको ब्लड कैसा आया, कब स्टार्ट हुआ, किस तरह का कलर है, ये सेपरेट आ रहा है कि मिक्स आ रहा है। बहुत सारे क्वेश्चन से लेके इसको एवेल्युएट करने की कोशिश की जाएगी कि ब्लड कहां से आया। The second one is the physical examination. आपका पेट एग्जामिन किया जाएगा कि कहीं आपको ऐसा तो नहीं है कि कोई ऑर्गन्स बड़े हुए हैं, कहीं पेट में कहीं कोई गांठ जैसी चीज तो नहीं है, कहीं और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। और अगर जरूरत पड़ी जांचों की तो ये तीन जांचें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। Number one is the proctoscopy, latrine के रास्ते से छोटी सी जो है ना ट्यूब पास करके चेक किया जाएगा, या सिग्मोइडोस्कोपी जो एक जो है फ्लेक्सिबल इंस्ट्रूमेंट होता है जैसा फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है, उससे आपकी जो है लेट्रिन का रास्ता, रेक्टम एंड सिग्मोइड को एग्जामिन किया जाएगा। और अगर ऐसा लगता है कि पूरी बड़ी आंत एग्जामिन कराने की जरूरत है तो आपकी कोलोनोस्कोपी की जाएगी, जैसा कि आपको फोटोग्राफ में दिखाई देता है। तो तीन इन्वेस्टिगेशन चाहिए, प्रॉक्टोस्कोपी चाहिए, सिग्मोइडोस्कोपी चाहिए एंड कोलोनोस्कोपी चाहिए। कभी ऐसा होता है कि इनसे भी काम नहीं चलता है तो हमें एक कदम आगे बढ़ना पड़ता है। एक कदम अगर आगे बढ़ना है तो हमें गले के रास्ते से अपर जीआई एंडोस्कोपी करनी पड़ती है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ब्लड का जो सोर्स है वो ऊपर की तरफ है। नंबर दो पर आता है कैप्सूल एंडोस्कोपी। अगर ऐसा लगता है कि ब्लड का जो सोर्स है वो कहीं छोटी आंत में है तो कैप्सूल एंडोस्कोपी की जरूरत पड़ती है। एंड नंबर तीन और चार पर आते हैं radio nucleotide scan and angiography. कभी-कभी हमें इनकी जरूरत पड़ती है अगर ऑनगोइंग ब्लीडिंग है और कहीं से भी कंट्रोल नहीं हो रही है। इसके अलावा अगर ब्लीडिंग कंट्रोल नहीं होती है और ऐसा लगता है कि ऑपरेशन के बिना काम नहीं चलेगा तो ऑपरेशन करके इंट्रा ऑपरेटिव एक एंटरोस्कोपी करनी पड़ती है। ऑपरेशन के दौरान एंडोस्कोपी करके इंटेस्टिन को एग्जामिन किया जाता है, जिसे कहते हैं इंट्रा ऑपरेटिव एंडोस्कोपी या intra operative enteroscopy. Now basic जो FACTS हैं ट्रीटमेंट के वो आपको समझने की जरूरत है। अगर तो ब्लड वॉल्यूम ज्यादा लॉस हो गया है, ब्लीडिंग ज्यादा हो गई है, एनीमिया हो, डेवलप हो गया है, तो एनीमिया को करेक्ट होने की जरूरत है। अगर ब्लड बहुत ज्यादा निकल गया है तो जो लो ब्लड वॉल्यूम हो गया है उसको करेक्ट होने की जरूरत है। अगर ऐसा है तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़ सकती है। अगर ऐसा है तो ब्लड प्रोडक्ट ट्रांसफ्यूजन की जरूरत पड़ सकती है। इसके अलावा जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि सबसे पहले हम फाइंड आउट करें कि जैसे ही आप स्टेबल होते हैं कि ब्लड कहां से आ रहा है। We need to find out कि what may be the site, और साइट को फाइंड करने के अलावा हमारी कोशिश होगी कि ब्लीडिंग किसी तरह से बंद होनी चाहिए, और बंद होने के अलावा फिर हमारा पूरा प्रयास होगा कि वो सब इंतजाम किया जाए ताकि फ्यूचर में आपको दोबारा ब्लीडिंग न होने पाए। बेसिक फैक्ट कि अगर rectal bleeding हो रही है उसको बिल्कुल रोका जा सकता है अगर उसका काज फाइंड आउट किया जाए एंड उसको जो है एलिमिनेट किया जाए। से फॉर एग्जांपल बड़ी आंत में इस तरह का पॉलिप दिखाई दे रहा है जिससे ब्लीडिंग हो रही है, तो हम कोलोनोस्कोपी के जरिए कोलोनोस्कोपिक पॉलिपेक्टमी करेंगे एंड इस गांठ को बाहर निकाल के अलग कर देंगे। ये गांठ एक बार बाहर हुई तो दोबारा आपको ब्लीडिंग होने का जो खतरा है वो खत्म हो जाता है। ऐसे ही मान लीजिए कि आपको पाइल से बार बार ब्लीडिंग हो रही है, Piles आपने ऑपरेट कराए तो जो ब्लीडिंग है उसका रिस्क बिल्कुल खत्म हो जाता है। ऐसे ही हमें बाकी इन्वेस्टिगेशन के लिए हमेशा देखना पड़ता है कि कोई एडिशनल प्रॉब्लम तो नहीं है जिसके चलते प्रॉब्लम हो रही है। तो जैसे कोएगुलेशन प्रोफाइल है या ब्लीडिंग टेंडेंसीज हैं, उन सबको भी हमें एक नजर देखना पड़ता है। तो जहां तक rectal bleeding का सवाल है, यह बहुत अनकॉमन प्रॉब्लम नहीं है, और जब भी जो है ना लैट्रिन में आपको ब्लड दिखाई देता है तो आपको हमेशा सतर्क होना चाहिए और खुली आंख से देखना चाहिए that what may be the reason, what may be the source and how severe a risk is the disease. तो जहां तक ट्रीटमेंट का सवाल है, जो पहला स्टेप है वो जनरल फिजिशियन है। अगर उसके बाद नहीं समझ, I mean, समस्या संभलती है तो gastroenterologist और गैस्ट्रोइंटेस्टिनल जो सर्जन है वो पिक्चर में आते हैं। लेकिन जो इन्वेस्टिगेशन का सवाल है उसमें sigmoidoscopy and colonoscopy and upper GI endoscopy, these are the three investigations जो वास्तव में की हैं या जिसे कहते हैं आप रीढ़ की हड्डी है, जो इस प्रॉब्लम को पहचानते हैं और पहचानने के अलावा इनको ठीक करने की ताकत रखते हैं। अगर rectal bleeding के इस एंगल को समझने में यह वीडियो आपको हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.